So guys, आज हम बात करने वाल हैं कि Avengers 4 मुई रिलीज होने से पहले किस तरीके से इसकी extra plot details या फिस जो है Avengers 4 की pre-story को हमें किस तरीके से explain किया जाएगा और वो plot details क्या है Avengers 4 की extra plot details को explain करने में मदद कर सकती है Avengers 4 period comic जैसा कि हमें पाता है कि Avengers Infinity War movie release होने से पहले Marvel ने लाई थी Avengers Infinity War period comic जिसमें हमें ये बता गया था कि किस तरीके से क्या situation है Civil War के बाद हमारे Avengers की इसके अलावा Tony Stark किस तरीके से space में जो उनको threat जो है बहुत सालों से परेशान कर रहा है उ और किस तरीके से MCU ने ये जरनी जो है Avengers Infinity War तक तैग की है Avengers 4 period comic से जो हम सबसे बड़ी चीज़ expect कर सकते हैं वो यह है कि Avengers Infinity War में जब Thanos ने finger को snap किया था जो हमें on screen characters wipe out होते वे नजर आया इसके बाद जो है कौन से characters off screen जो है survive कर गया है जिनकी official confirmation अभी हमारे पास नहीं है जैसा 4 period comic जो है पूरी तरीके से explain कर देगी कि कौन-कौन से characters जो है off screen Avengers Infinity War में Thanos के finger snap करने की वाज़ा से मर चुके है और क्या शूरी जिन्दा है या फिर डैड है इसके लावा Avengers 4 period comic से हमें ये भी पता चल सकता है कि Hawkeye की family क्या Avengers Infinity War में हुए event से effect हुई है जो है Thanos के finger snap करने की Panther को खो देने के बाद Wakanda की situation क्या है और जो विजन की dead body है जिससे जो है Thanos ने Mind Stone निकाल लिया था क्या उसे फिर से ठीक किया जा सकता है Wakandan technology या फिर शूरी की मदद से यहां पर हमें पाता चल जाए कि शूरी किस तरी किसे जो है survive कर गई हो और क्या वो जो है विजन को ठीक कर थी और Avengers Prelude Comic हमें यही भी बता सकती है कि किस तरीके से Milano Ship का यूज करके Tony Stark Titan से वापस जो है Earth पे आये हैं और इसके अलावा किस तरीके से जो है वो establish करने की कोशिश कर रहे हैं Contacts Steve Rogers से फिर वाकांडा के साथ और इस Prelude Comic से जो दो बड़ी चीज़ें हमें देखने को मिल सकती यह वो है time travel के concept का explanation क्योंकि fans में इस वक्त यही confusion बना हुआ है कि आखिरकार किस टाइप का time travel हमें Avengers 4 में दिखने वाला है इसके अलावा एक और चीज जो ही Prelude Comic explain कर सकती है और जो की बहुत ही बड़ी होने वाली है कि आखिरकार Avengers Infinity War के events के बाद Thanos क्या कर रहा है और कहां पे ह और क्या इस वक्त उसकी current situation है यानि की physical situation क्योंकि Avengers Infinity War के end में जब उसे finger snap किये थे तो उसकी हाला जो है पूरी हाथ की ठीक नहीं थी लेकिन अब अगर मैं बात करूं क्यों Avengers 4 पीलिट कॉमिक आनी चाहिए और क्यों इन सारे extra plot details को explain किया जाना चाहिए इसी comic में तो इसका सब से बड़ा reason यह पहला है कि Avengers 4 movie एक बहुत भी बड़ी movie होने वाली है जिसमें काफी ज्यादा characters का cameo होने वाला है तो ऐसे में बहुत सारे characters को जो है अपना appropriate screen time चाहिए होगा और इसके अलवा हमें पता है कि Avengers 4 movie जो है आगे चलके MCU के phase 4 के लिए काफी ज्यादा important होने वाली ह हैं जिनको जो है explain करने के लिए एक proper time चाहिए होगा directors को और ऐसे में जो है इन सारी extra plot details को Avengers 4 प्लिट कॉमिक में ही जो है explain कर देना चाहिए जो की सबसे best रहेगा और रूसर बेदर्स पहले भी कर चुके हैं जब उन्होंने Avengers Infinity War में से Thanos की backstory को remove कर दिया था और कहीं सारे scenes जो क उनको लगा था कि Avengers Infinity War में ज़रूरी नहीं होंगे तो उनको भी हटा दिया गया था और क्या आपको लगता है कि Avengers 4 प्लिट कॉमिक आनी चाहिए Avengers movie की release से पहले मुझे comment section में बताईएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को like करें शेयर करें और